हलो स्टुडेंट्स मैं हूं पंकच कुमार एलेक्ट्रिकल लेक्चरर फ्रॉम गवर्मेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज डुंगरपूर और फिर से आज़पन देखने जा रहे हैं इन्स्टुमेंटेशन का नेक्स्ट टॉपिक डैनेमोमिटर टाइप वाटमिटर ओके मिकेनिकल सेकेंडियर यूनिट सेवन है उसका सब टॉपिक है तो इसको स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि इससे पहले तीन लेक्चर कंप्लेट हो चुके हैं आपने बेसिक्स के बार लिंक डेस्क्रिप्शन में है बेसिक कॉंसेप्ट के बारे में है तभी यह समझ में आएगा और फास्ली समझ में आ जाएगा यदि उनको देख लिया तो सिमिलर सा ही है तो आज कर इस टॉपिक में अपने स्टार्ट करते हैं डैनेमोमिटर वाटमिटर टाइप वाटमिट इस इंस्ट्रुमेंट का नाम अपन इसको इम्मसी भी बोलते हैं इसको इडियम टाइप इंस्ट्रुमेंट भी बोलते हैं क्याफूल फ़र्म है, एलेक्ट्रो मेगनेटिक, एलेक्ट्रो मेगनेटिक, मुविंग कोई इंस्ट्रुमेंट, या एडियम का क्या है, एलेक्ट्रो डायनेमो मेटर, एलेक्ट्रो डायनेमो मेटर, भी, यह इसका नाम है, अब इसके अंदर अपनको क्या पढ़ना है, सिरफ इसके वाट मेटर के बारे में, तो सेम वेसे ही पिसले लेक्टर्स की तरह है, बेसिक अपन पहले डियाग्राम बनाते हैं, फिर डियाग्राम से उस कंस्ट्रक्शन को एक्स्प्लैन करेंगे, ओपरेशन भी उसी के साथ में एक्स्प्लैन हो जाएगा, और फिर अपन उसके डिसद्वांटेज अगरा देख तो डियाग्राम बना रहा हूं है, इस अभी नोट कर लेना, कोईल बनानी है यहां पर, उसके बाद में यहां पर एक लोड बनाना है, कोई भी इलेक्ट्रिकल लोड होसाँ है, करता है, अब इसके बाद में, इसके पर वाइंडिंग लगानी है, अब यहां से अपन को, इस पर स्प्रिंग लगानी है, स्प्रिंग हो गए, स्प्रिंग के ओपर अपन को डिस्प्ले लगाना है, यह डिस्प्ले लगा दिया, और यहां पर इसके लिए, यह अपना जुएल बेरिंग लगा दी, तकि फ्रिक्शन अगरा से बत सके, और इसके बाद में अपन, वही नीचे के तरब भी सपोर्ट के लिए जुएल बेरिंग लगेगे, डागराम अच्छा बनाना आप, यह बेरिंग हो गही है यहां पर, एक सप्लाई दे देंगे यहां पर, फेज और नूट्रल, सप्लाई, नाम अंकरन कर देते हैं इसका, यह कोईल है, अब पूरा बताता हूं कौन सी कोईल है, किस तरी के से है, यह हो गई अपनी मूविंग कोईल, यहां से मेगनेटिक फिल्ड निकलेगी, यहां पर भी एक स्प्रिंग अपन को लगानी पड़ेगी, सप्लाई भी जाएगी, वन डेस और यह हो गया, वन, यह लोड लगा दिया अपने, यह अपना डिस्पले हो गया, फुल स्केल डिस्पले, तो डियाग्राम कंप्लीट हो गया है, डियाग्राम सब बना लो, फट अब एक डियाग्राम को एकस्पलेन करते हैं, यह डियाग्राम बनाया, अपने सप्लाई दी, यहां पर यह कोईल है, इसका नाम लिखावा एक कोईल होती है, फिक्स्ट कोईल जिसको दो पार्ट में, सब पार्ट में डिवाइड किया गया, एक पार्ट इधर की तरफ है, क्यों है, इस तरीके से, कि जो फ्लक्स जनरेट होगा, इस फिक्स कोईल की वज़े से, वो सिमेक्ट्रिकल जनरेट हो, यहां पर भी हाप पोर्शन है, यहां से जो यह एक ही कोईल है, बट इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ताकि यहां से क्या होगा, कि जो फ इसके उपर जो डिस्पले के लिए निडिल लगी हुई टॉर्क जनरेट होने की वज़े से ये फुल स्केल डिस्पलेट के उपर एक डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जनरेट होगा कौन सा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जैनरेत होगा और जो मसीन तू लेक्टिंग टौर्क हो रहा है अपनी एलेक्टरोमेगनेट की से इसको कंट्रोल काने के लिए कि लगए इसके प्रिंग की वजह से लग रहा है यहां पर फ्रिक्शन और एरर वगरा कम हो इसलिए यहां पर यह जोएल बेरिंग लगी हुई है तो अब इसके अंदर लिख लेए इसका construction हो गया है किस तरीके से है construction अब इसके अंदर लिख लेते हैं depth Fc किया है ? Fc क्या है ? । नशिक्ष्ट कोईल है अथिक है इस उससे पहले एक लाइन और की यह जो काम करता है यह वाटमटर मिthen इन्स्ट्रूमेन बहा है हो किस प्रिंसिपल पर काम करता है présent समे üzere DoTD जब दो कोईल होजाती हैं कहीं भी दो इंड इंड़क्टेंस हो जाते हैं तो इन दोनों के बीच में एक जी-स इतना जानमे भाइब जब तो कि जो ड्यत inch two in मुद्व ओं chance तो यहां पर लिख लो principle इसका works on change in mutual inductance change in change in mutual inductance कोईल का inductance ही तो होता है ना तो change in mutual inductance अब इसमें दो तरह की कोईल होते हैं it consists of of two coils two coils के consist से मिलके बना होता है कौन सी होती है एक तो होती है fixed coil इसको current coil भी बोलते है ठीक है क्योंकि यह fix है यह move नहीं होगी इसलिए इसको बोलते है fixed coil और current coil भी बोलते है क्योंकि main current जो है वह इसी के थुरू ही flow होगी दूसरी जो current coil है उसको क्या बोलते है moving coil और इसको potential coil भी बोलते है या pressure coil भी बोलते है और जो deflection torque लग रहा है किस वज़े से लग रहा है electromagnetic moving force की वज़े से लग रहा है और जो अपना damping torque है sorry controlling torque है वो किस के वज़े से लग रहा है spring की वज़े से जो कि पहले बताया हुआ आपको वहां से note कर लेना वापस है नहीं तो वहां पर note किया हुआ है दुबारा note करने की जुरत नहीं है तो यह हो गया अपना construction अब यह operate principle बताया दिया मैंने अब यह operate कैसे करता है watt meter की तरह तो सबसे पहले तो watt meter काम में क्या आता है watt meter क्या measure करता है watt meter power को measure करता है it measures power क्योंकि power की unit होती है watt तो इसको कहते है watt meter इस instrument को use करके अपन emitter और voltmeter भी बना सकते है fixed coil और moving coil को इस तरह के से connect करेंगे कि यह emitter और voltmeter की तरह भी काम में आ सकता है लेकिन अपनको वह नहीं देखना है अपनको सिरफ और सिरफ wattmeter की देखना है तो अब यह जो instrument है इसको एक simplified diagram यह दी अपन बनाए इसका जैसे कि अपन हर एक chapter में बनाता है simplified diagram तो इसका यह दी watt यह wattmeter जब इसको use करेंगे तो इसका simplified diagram क्या होगा तो simplified diagram heading लगा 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 simplified diagram के अंदर क्या होगा कि fixed coil है वो एक जगह आजाएगी एक जगह fixed coil दिखाएगे और दूसरे जगह अपन potential coil दिखाएगे और यहाँ पर load लगा देगे लोड कौन सा होगा इलेक्ट्रिकल लोड अब यहाँ से अपनने supply दी फेज और neutral यह supply देदी मैंने जो fixed coil थी उनको दोनों पार्ट को जोड के दिखा दिया मैंने यहाँ पर यह हो गई fixed coil और यह moving coil थी इसको यहाँ पर दिखा दिया यह terminal होते हैं कुछ यह internally connected होते हैं यह तो इसकी importance पता होनी चाहिए तुम्हें कि इसका मतलब क्या M और C के बीच में एक coil already internally connected होती है और C और V के बीच में भी एक coil internally connected होती है M और C को short करना होता है अपन को बाहर से और L को load के साथ connect करना होता है और V को supply के इस दर neutral के साथ में common में connect करना होता है तो इन्हों terminal के नाम लिख लो M का मतलब वहता है main terminal C का मतलब वहता है common terminal L का मतलब वहता है load terminal V का मतलब वहता है voltage terminal ठीक है यह terminal हो गया simplify diagram हो गया अपनको इस तरीके से circuit जब बना दिखाते हैं तो इस तरीके का circuit बना के दिखाते हैं तो इससे अपनी जो reading आएगी वह किस के आएगी पावर के आएगी वह क्या चीज है इसलिए इसको बोलते है वाट मेटर अब इसके देख लेते हैं advantage और disadvantage simple से advantage है वह देख लेते हैं ज्यादा depth वाल advantage नहीं देखेंगे पहले advantage देख लेते हैं advantage में यह AC और DC दोनों के लिए काम में आता है works for both AC & DC दोनों तरह की supply के लिए काम में आता है यह AC के लिए भी काम में आता है इसकी accuracy काफी अच्छी है instrument काफी सही reading देता है ज्यादा गलत reading नहीं देता है तो advantage में यह आद कर लो सिरफ disadvantage देख लेते हैं सबसे पहले disadvantage non-uniform scale non-uniform moving iron में बताया था मैंने non-uniform का मतलब क्या होता है non-uniform scale है दूसरा electromagnetic है तो weak electromagnetic है तो very weak operating field क्योंकि यह permanent magnet होती तो क्या होता कि high operating field generate होती strength अच्छी होती लेकिन यहाँ पर operating field weak है इसलिए magnetic field की error होगी वो भी ज्यादा होगी power loss है वो ज्यादा होता है more power loss power consumption ज्यादा होता है more power consumption moving iron के अंदर जो disadvantage थे वो ही इसके अंदर भी है internal heating ज्यादा होती है internal heating ज्यादा होती है frictional error भी ज्यादा है तो यह main main है इनको याद रखना disadvantage को और advantage को भी काफी काम में आता है यह advantage और disadvantage तो जो watt meter में अपने देखा क्या क्या देख लिए watt meter में अपने इसके construction देख लिए ठीक है इसका जो डाइग्राम construction में जो भी part यूज में आ रहे हैं उन सब को देख लिए अपने explain कर लिए किस principle पर काम में आता है यह सब देख लिए अपने advantage देख लिए disadvantage देख लिए और इसका watt meter के रूप में किस तरीके से यह operate होता है किस तरीके का simplified diagram है वो अपने देख लिया है तो watt meter को जहां से देखना है क्योंकि watt meter बहुत ही ज़्यादा काम में आता है अब इसकी reading को पढ़ना थोड़ा different तरीके से होता है यदि meter को देखोगे आप तो इसके meter में जो एक slip लगी हुई होती है उसके उपर कुछ multiplying factor वगरा होते हैं उसके हिसाफ से इसको calculate करना होता है तो उसके लिए एक video है यदि तुमें देखना है तो first year के जो meter है वाट-meter पढ़ाया हुआ एक topic में तो वहाँ पे जाके देखना वहाँ पूरा video है वाट-meter की reading को कैसे पढ़ते हैं तो वह काफी helpful रहेगा और थोरी पार्ट के लिए यहाँ पे इतना sufficient है तो इसको जरूर से देख लेना शेयर कर देना और प्लीज इसको देखने से पहले जरूर देख लेना वीडियो स्टार्ट जो डेस्क्रिप्शन में दिये उनका लिंक तभी यह समझ में आयागा या फास्टली समझ में आ जाएगा ओके स्ट्रेंस थेंक्यू कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल झाल